कि नमश्राइब दोस्तों मैं मुर्ष सेटी अपने चैनल इंगेस में आपना हार्ति स्वाइब करता हूं दोस्तों चैनल को बनाने हमारा मकसद है कि रूटीन में जो स्टूडिल्स की कैल्पूरेशन होती है उसको थोड़ा फास्ट किया है इसकी नीज क्यों है कर आने में सम उसकी नुट्स करते हैं तो जिसमें चैनल के पास्ट नहीं होएगी वो उसी कैल्कूलिशन में इसकी की कोई कॉमटिशन दे रहा है तो उसमें उसकी रैकिंग अच्छी नहीं आपना है उस चीज को धान में रखते हुए हमने आज के हमने आज के अज के अज विडियो 1 का हमारा टापिक रहेगा स्पीडी कैल्कूलिशन विद व्वधिक मैस जिसमें हुँ कवर करेंगे डबल दिजिट मुटिकेशन अधि फाइट चली कुछ समस्के थू इसको प्रेक्टिकर नहीं दे रहे है कि अब कैसे आज हम कवर करने जा रहे हैं लान विद फ इसको समझतें कैसे विदिक मैस में इस पर्टिकुलर टॉपिक पर जो ट्रिक हम आपको बताने जा रहे हैं उसके लिए पहले समझना होगा कि किस तरह के समस पर यह अप्लिकेबल रहेगी जैसे कि आप इन सारे समस में देख रहे होंगे यह समस डबल डिजिट के हैं एंड इसके अंदर लट पार सेम है विदर इस वाण टू थरी फोर फाइर और लाइट अब यह सॉल किस तरह से होगे हैं फर्स ट फॉल था उप पाई जा इस ट्वन्टीफाइट नेस्ट में क्या करना है यह जो उमारी लोवर फिगर है वशे तो यह दोनों सेम इह हैं किसी में म कर सकते हैं लेकिन प्रक्टिस में लाने के लिए इसको इजली हम नीचे वाले वन में ने वन मोर प्लस कर दिया है यह बन गया हमारा 1 प्लस 1 is equal to 2 you have to write down here 2 that is your answer quite easy routine में हम 2 by 2 को करते हैं बहुत समय लगता है एक और सम के साथ हम इसको प्लियर कर सकते हैं सेकंड सम में फिर से हम देखते हैं 5 5 जा 25 and again lower figure में 2 में 1 प्लस किया then it is 3 3 2 जा 6 answer is 6 25 दोस्तों इसको हम देख सकते हैं कि class second onward बच्चा भी इसको cover कर सकता है क्योंकि class second में भी हम 5 तक की table तो सिखा ही देते हैं तो ऐसा नहीं है कि वैदिक में किसी बहुत बड़े बच्चों की काम ही आएगा class second onward कोई भी बच्चा इन easy tricks को use कर सकता है एक और sum के साथ हम देखते हैं 5 5 जा 25 अगें फिर से वह इंटिक कर आएंगे 3 प्लस 1 lower 3 में हमने 1 प्लस किया equal to 4 then 4 को multiply करेंगे 3 से 4 3 जा 12 answer is 12 12 to 5 को हम आगे continue करते हुए up to 95 तक तो बहुत easily कर सकते हैं इसको even हम 3 digit multiplied by 3 digit बे कर सकते हैं and in 5 for example एक question लेते है 105 multiplied by 105 रोटीन में जो हम calculation करने बैठते हैं तो यह बहुत बड़ा सम लगता है बट आप देख सकते हैं कि विदिक मेद के तरू हम इसको कितना easily कर सकते हैं again 5 5 जा 25 5 into 5 is equal to 25 again नीचे वाले 10 में फिर से 1 plus किया यह हमारा बन जाता है 11 तो 11 को हम 10 से multiply करते हैं then it is 1 1 0 2 5 तो answer is 1 1 0 2 5 आपने देखा एक 5 digit का answer within seconds आगया इतना भी मुझे आपको समझाने में समय लग रहा है जब आप प्रेक्टिस करेंगे तो आप और भी ज्यादा देज कर सकते हैं mentally भी कर सकते हैं imagination के तो अब आप देख सकते हैं इसी pattern को use करते हुए आप आगय के सम खुद से करने की कोशिश कीज़िए I hope आपने ट्राइ करिया होगा चलिए दोस्तों अब देखते हैं बाकी की सम्स विदिन से कैसे सॉल होते हैं 5 5 जा 25, 4 plus 1 is equal to 5, 4 जा 20 next 5 5 जा 25, then 5 plus 1 into 6 into 5 is equal to 30, 3 0 to 5 is the answer 5 5 जा 25, then 6 plus 1 is equal to 7, 6 जा 42 5 5 जा 25, 7 plus 1 is equal to 8, 8 7 जा 56, 5 5 जा 25, then 8 plus 1 9 into 8 is equal to 72 it is 72 जा 5 5 जा 25, 9 plus 1 is equal to 10, 10 9 जा 90, answer is 9025 अपने देखा एक बार प्रतन सीखने के बार विदिन से के सारे सम्स होते चलिए गए तेक्यू आशकरत्तम दोस्तों वीडियो के रिपार्ट आपको अच्छा लागा होगा आपके पढ़ने से पहले मैं आप स्क्राइब करूंगा कि आपको प्याद के अबरे वीडियो के सुस्क्राइब करें अगला नेक्स टॉपिक है एंडिंग टैन अंड लेफ पोशन सेंग टॉपिक हिया है महाराज का मल्टिप्केशन संस अंडिंग टैन बट लेफ पाइप सेंग इसमें आप देख सकते हैं कि जैसे एभी वीडियो की फस्ट पार्ट में आपने देखा तो आपने देखा तो अगला था 5 से एंड बुरा था इन दोनों जगें पे आप देख रहे थे 5 देखा रहा था अब इस नय कांसेट में हम देख रहे हैं कि इन दोनों लास्ट की डिजर्स का टोटल 10 9 & 1 10 2 & 8 10 3 & 7 10 4 & 6 10 लेकिन इनका जो लफ्ट पार्ट है वो सेंग है आए दोस्तों इन सम्स को भी करने की कोशिश करते हैं। पैटर्न कुछ-कुछ जैसे अभी हमने एंडिंग फाई सीखा था उसके जैसा है। नाइन बंजा तो यहां नाइन इंटु वन को हमने मल्डिप्लाई करते हैं तो सिंगल डिजिट आंसर आता है। लेकिन हमने यहां डबल डिजिट में लिखना है, means 0 9. Then again, same style में 1 में 1 प्लस करना है 2 वन का मतलब हो गया, जीरो टु भी लिख सकते हैं तब भी आंसर हमारा 2 09 गी आएगा। एक और सम का हम क्लियर करते हैं सम के थू। 2 x 8, 16, 2 x 8, 16, यह हमने double figure में use करना है, again 1 plus 1 equal to 2, 2 x 1, 2, answer is 2, 1, 6, same pattern को आगे बढ़ाते हुए, इसमें भी आप देख रहे हैं, 3 and 7, 7, 10 है और left position same है, 4 and 6, 10 है बट left position हमारा same है, एक और समय यह जो देख रहे हैं, 15 x 15, इसी pattern को आगे बढ़ाते हुए, यह ending 5 वाला वोई pattern बन जाता है, जो कि हमने अभी किया था, अब यह एक pattern हमारा आगे continue होता चला जाएगा, लेकिन आप देख रहे हैं, कि इसमें तो left portion है, वो हमने 1 की जगए 2 लेगा, लेकिन right portion, again वो ही है, 1 and 9, 10, 2 and 8, 10, 3 and 7, 10, 4 and 6, 10, like that, देखते हैं, इन सब को भी करते हैं, 9 x 1 equal to, again 0, but left portion, 2, again उसमें हम plus करेंगे, 2 plus 1 is equal to 3, 3 into 2, 6, then answer is 6, 0, 9, एक और सब करते हैं, 2 into 8 is equal to 16, अब ध्यान रखें, कि इसमें हमें double digit में ही answer लिखना है, जैसे आप यहां देख रहे थे, कि 1 into 9, केवल 9 single digit में answer आ रहा था, वो भी हमें double digit में ही लिखना है, 0, 9, अगें इस सब पर आते हैं, 18 into 2 is equal to 16, 2 plus 1, जैसा कि पैटर्न में हमारे चल रहा है, equal to 3, 3 multiplied by 2 is equal to 6, 6 1, 6 is the answer, बाकी सम दोस्तों, आप अपने style से कर सकते हैं, इसी पैटर्न को आगे बढ़ते हुए, बस उसमें left position सेम होता चला जाएगा, जैसे यहां 1 आया, आपने देखा, left position हमने यहां 2, 2 कर लिया, again इसको 3, 3 कर सकते हैं, 4, 4 कर सकते, up to 9, 9 इसको हम continue कर सकते हैं, दोस्तों आगे के sums हम देखते हैं इस इस तरह से, आपने वी करके try करके दिखाऊ को इसको, 7 इंटो 3 is equal to 21, 1 plus 1 equal to 2 multiplied by 1 is equal to 2, then 6 हो जा, 24, then 1 plus 1 equal to 2 multiplied by 1 equal to 2, then यह 15 इंटो 15 वाला, अभी हमने पिछली वीडियो के पिछले पार्ट में देखा था, वो ending 5 के तरह हम लोग कर चुके हैं, इसी तरह से, यह वाला सम, यह दोनों सम्स में पहले आपक करके दिखा चुका हूं, 3 इंटो 7 is equal to 21, then 2 plus 1 equal to 3 multiplied by 2 is equal to 6, same pattern पे 6 हो जा, 24, and left portion is 2 plus 1 is equal to 3, 3 इंटो 2 is equal to 6. I hope दोस्तों, हमारी वीडियो आपको पसंद आई होगी, एक बार कुने मैं आप से आगरे करूगा, कि आप हमारी वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्स्क्राइब करें, बैल आप पर प्रोक्रास करें, ताकि आपको नोटिफिकेशन हमारे जो अगली वीडियो के है अगली वीडियो के हाथ, हम आपके सामने कुछ जल्दी आदे होगे, और अगली वीडियो के हमारे टापिक रहेगा, फैमली ओफ नाई, सिक्स, त्री और आप देखेंगे, कि कुछ संस के अंसर 18 डिजित तक भी आएगे, कल्कुलेटर में जनली हम रुख देखते हैं, कि 18 डिजित तक के आंसर आते हैं, लेकिन 18 डिजित तक की भी आंसर और आप बस पैन उठाएगे और फटबट फटबट लिखते हैं, व्यदिक मैंत का यही मुझा है, तब तक आप घर पर सेफ रहिए, खुश रहिए, थैंक यू बेक बच्छ